अब हम बात करते हैं जल परिवहन का जो दूसरा वर्ग है। अभी हमने देखा आंतरिक जलमार्ग पहला वर्ग, और जो दूसरा वर्ग है इसका वो है सामुद्रिक जलमार्ग या महासागरीय जलमार्ग जिसे हम कहते हैं। अब इसकी भी कुछ कंडीशंस हैं कि कहाँ पर ये परिवहन अधिक मिलेगा या कहाँ पर ये कम मिलेगा। हाँ, जहाँ पर भी जो विकसित या उन्नतशील राष्ट्र जो होते हैं उनके जो समुद्र तटीय क्षेत्र हैं वहाँ पर से समुद्री जो जल परिवहन है वो अधिक होता है, क्योंकि वहाँ पर माल की भी सुविधा मिलती है और यात्रियों की भी जो है अधिक सुविधा मिलती है, इसलिए वहाँ पर अधिक जो है समुद्री जल परिवहन होता है। इसके साथ साथ ऐसे तटीय क्षेत्र जहाँ पर कोयले की सुविधा मिलती है, है ना, तो वहाँ पर भी समुद्री जल परिवहन की जो मात्रा है वो हमको अधिक देखने को मिलती है। इन सब के अतिरिक्त जहाँ पर जिन बंदरगाहों में या जिन तटीय क्षेत्रों में जो सुविधाएँ हैं और यात्री जो हैं, माल जो है वो अधिक मात्रा में मिलता है, वहाँ पर भी इस टाइप का जो जल परिवहन या समुद्री मार्ग से वहाँ पर परिवहन जो है वो अधिक मात्रा में किया जाता है। हाँ, जहाँ पर सुविधाएँ कम मिल रही हैं या आयात और निर्यात पर जिन क्षेत्रों से प्रतिबंध लगा होता है और जहाँ पर अधिक टैक्स वसूल किया जाता है जिन क्षेत्रों से, वहाँ पर जो समुद्री यातायात है या समुद्री जो परिवहन है समुद्री मार्ग से, वो हमें कम देखने को मिलता है या वहाँ पर आ, मतलब जो ज़्यादा जलयान है वहाँ पर से नहीं गुजरते। अब ये तो हो गई बात कि कहाँ पर हमें आ, ये इस टाइप का जो परिवहन है समुद्री मार्ग से जल परिवहन अधिक मिलेगा, कहाँ पर कम मिलेगा। अब हम देखते हैं पूरे विश्व में हम देखेंगे तो कुछ जो समुद्री जलमार्ग, प्रसिद्ध जो समुद्री जलमार्ग हैं उनकी हम बात करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं, आपके आप सामने देख रहे होंगे उत्तरी अटलांटिक मार्ग। उत्तरी अटलांटिक मार्ग जो है ये आपके पश्चिमी यूरोप के तटीय देशों को या पश्चिमी यूरोप के देशों से जो अमेरिका के विकसित देश हैं, चाहे हम कनाडा के पूर्वी क्षेत्र की बात करें या हम संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी तटीय क्षेत्रों की या पूर्वी देशों की बात करें, तो इनका आपस में ये संबंध जोड़ता है। ये बहुत ही आ, मतलब सबसे अधिक हम इसको व्यस्ततम जलमार्ग जो है वो कह सकते हैं। व्यस्ततम इसलिए क्योंकि हमें पता है कि जिस मार्ग से ज़्यादा परिवहन हो रहा है या जिस मार्ग का ज़्यादा को ज़्यादा उपयोग में लाया जा रहा है वो सबसे व्यस्ततम जलमार्ग कहा जाएगा। तो चूँकि ये पश्चिमी यूरोप भी हमको पता है विकसित राष्ट्र है और औद्योगिक राष्ट्र है, है ना, और साथ ही साथ हमारे जो हमने बात की अभी, चाहे वो संयुक्त राज्य अमेरिका का पूर्वी क्षेत्र हो या कनाडा का पूर्वी क्षेत्र, विकसित राष्ट्र के रूप में हैं, तो दोनों के बीच संबंध स्थापित कर रहा है तो सबसे ज़्यादा व्यापार यहाँ पर होता है, क्योंकि इन्हीं क्षेत्रों में जनसंख्या का सबसे अधिक संकेंद्रण देखने को मिल रहा है। जनसंख्या का संकेंद्रण अधिक है तो वस्तुओं का परिवहन भी अधिक हो रहा है और वस्तुओं का जब परिवहन हो रहा है तो यात्री और जो माल दोनों अधिक मात्रा में मिलने के कारण ये जो ये जो एरिया है या हम ये कहें ये जो जल मार्ग है उसका सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है या हम ये कह रहे हैं कि ये सबसे अधिक व्यस्ततम जल मार्ग है। अब हम देखते हैं इस मार्ग को एक वृहद ट्रंक मार्ग भी कहते हैं, है ना, वृहद टंक ट्रंक मार्ग, इसको आपको याद रखना होगा। एक ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि किस मार्ग को वृहद ट्रंक मार्ग के रूप में भी जाना जाता है, तो उत्तरी अटलांटिक मार्ग जो है वो वृहद ट्रंक मार्ग के रूप में भी जाना जाता है। अब इसकी हम और कुछ महत्वपूर्ण बातें देखते हैं। यदि हम विश्व में जितने भी जल मार्ग हैं वहाँ पर जितने जलयान चलते हैं तो उसमें सबसे अधिक जो है वो यहीं पर जलयान का परिवहन होता है, लगभग वन फोर्थ या हम ये कहें कि ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है जलयान यहीं पर से गुजरते हैं। साथ ही साथ लगभग 300 कंपनियां जो हैं उनके जलपोत यहाँ पर चलते हैं। और इस मार्ग के जो महत्व का अंदाज़ा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि विश्व में प्रमुख लगभग 50 बंदरगाह बंदरगाह हैं या पोर्ट हैं, उनमें से 30 बंदरगाह जो है वो इसी मार्ग में पड़ते हैं। अब हम ये देखते हैं कि पश्चिमी यूरोप के जो पोर्ट हैं, मतलब प्रमुख बंदरगाह जो हैं वो कौन-कौन से पड़ते हैं इस मार्ग में। तो पहले हम पश्चिमी यूरोप के बंदरगाह की बात कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख ही रहे होंगे इस मार्ग में आपको पढ़ रहे हैं ग्लासगो है, लिवरपूल है, हैम्पटन है, मानचेस्टर है, लंदन है, स्टारडम है और रोम। ये जो प्रमुख बंदरगाह बंदरगाह जो हमने देखे ये पश्चिमी यूरोप के हैं। अब इसके साथ साथ जो उत्तरी अमेरिका के प्रमुख बंदरगाह हैं उनकी हम बात कर लेते हैं, वो भी आपके सामने हैं। क्यूबेक है, मॉन्ट्रियल है, फिर है हैलीफैक्स, न्यूयॉर्क है, फिलाडेल्फिया है और न्यू ऑरलियंस। ये सारे जो हैं वो आपके उत्तरी अमेरिका के प्रमुख बंदरगाह पड़ते हैं इन आ, इस जलमार्ग के अंतर्गत। अब हम बात कर लेते हैं कि इस जलमार्ग के द्वारा किन वस्तुओं का या किस प्रकार का व्यापार किया जाता है। व्यापार मतलब कुछ वस्तुएं होंगी जो उत्तरी अमेरिका से पश्चिमी यूरोप को भेजी जाएंगी और पश्चिमी यूरोप से उत्तरी अमेरिका को। तो हम देख लेते हैं।
संयुक्त राज्य अमेरिका से जो कपास है, कोयला है, पेट्रोलियम है, गेहूँ, मांस है ना, लौह इस्पात, कृषि यंत्र और मोटर कार जो हैं, इसके साथ ही साथ कनाडा के क्षेत्र से हम देख रहे हैं गेहूँ, आटा, दूध पदार्थ है, तांबा है, लकड़ी है, इन सब का निर्यात जो है वो पश्चिमी यूरोप के देशों को किया जाता है या पश्चिमी यूरोप को किया जाता है। और इसके साथ ही पश्चिमी यूरोप से आपके मशीनें, दवाइयाँ, तैयार माल और रासायनिक पदार्थ का जो निर्यात है वो आपके उत्तरी अमेरिका के इन तटीय देशों, पूर्वी क्षेत्रों को किया जाता है। तो ये हो गई उत्तरी अटलांटिक मार्ग से की जाने वाली व्यापार की बातें। अब हम <clears throat> दूसरा देख लेते हैं दक्षिणी अटलांटिक मार्ग। अभी हमने देखा उत्तरी अटलांटिक, अब दक्षिणी अटलांटिक मार्ग। दक्षिणी अटलांटिक मार्ग का जो महत्व है वो उत्तरी अटलांटिक मार्ग की अपेक्षा उतना अधिक नहीं है। क्यों? पहले तो हम ये देख लेते हैं कि ये किन किन देशों को आपस में जोड़ता है। दक्षिणी अटलांटिक मार्ग जो है वो आपके पश्चिमी यूरोपीय देशों को आपके पश्चिमी अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका के ब्राज़ील, अर्जेंटीना और उरुग्वे से जोड़ता है। यहाँ पर आप मानचित्र में देख भी पा रहे होंगे, आपके पश्चिमी यूरोप, वहाँ से रास्ता आया है आपके पश्चिमी अफ्रीका और पश्चिमी अफ्रीका होते हुए ये दक्षिणी अमेरिका के, पूर्वी दक्षिणी अमेरिका के आपके हमने बात की अभी ब्राज़ील है, अर्जेंटीना है और उरुग्वे, यहाँ पर जो स्थित बंदरगाह है इनका ये आपस में संबंध स्थापित करता है या इन्हें ये आपस में जोड़ता है। अब हम देख लेते हैं कि यहाँ पर उत्तरी अटलांटिक मार्ग की अपेक्षा यातायात भी कम होता है या इस जल मार्ग का उपयोग जो है वो कम होता है, क्योंकि यहाँ पर चाहे हम बात करें पश्चिमी अफ्रीका की या हम बात करें दक्षिणी अमेरिका की, तो यहाँ पर जो उत्पाद होते हैं, वस्तुएँ जो उत्पादित होती हैं वो लगभग समान वस्तुएँ जो है वो उत्पादित होती हैं। चाहे हम कहवा की बात करें, कपास की बात करें, तो ये कुछ कारण हैं जिस जिसके कारण इस जलमार्ग का उपयोग जो है वो बहुत कम होता है। साथ ही साथ हम इसमें ये देखते हैं कि इनका जो आर्थिक और औद्योगिक महत्व है, इन इन क्षेत्रों का आर्थिक और औद्योगिक महत्व भी जो है वो जो उत्तरी अटलांटिक में के तटीय क्षेत्र या उस जलमार्ग के जो में जो देश पड़ रहे थे या क्षेत्र पड़ रहे थे, उनकी अपेक्षा इनका महत्व कम है। पहला समान उत्पाद हो रहे हैं और दूसरा आर्थिक और व्यापारिक महत्व भी इनका कम है।
अब हम देखते हैं कि व्यापार कौन-कौन सा किया जाता है। तो हम देख रहे हैं दक्षिणी अमेरिका जो है वो यहाँ से इस तटीय क्षेत्र से हमको कहवा, कपास का निर्यात जो है वो पश्चिमी यूरोप के देशों को या पश्चिमी यूरोपीय देशों को किया जाता है। और इसके बाद जो निर्यात माल है वो पश्चिमी यूरोपीय देशों से इन्हें इसके बदले जो निर्मित माल या तैयार माल किया जाता है उसका निर्यात फिर से इन पश्चिमी अफ्रीकी देशों को या पूर्वी दक्षिणी अमेरिका के देशों को किया जाता है। तो ये हो गई बात आपके दक्षिणी अटलांटिक मार्ग की। अब हम तीसरा देखते हैं आपका उत्तमाशा अंतरीप मार्ग। उत्तमाशा अंतरीप मार्ग या हम इसे केप ऑफ गुड होप मार्ग भी कहते हैं। इसके विषय में देखते हैं आ, ये मार्ग जो है वो आपका आ, फिर से पश्चिमी यूरोपीय देशों का जो संबंध है, ये पश्चिमी यूरोपीय देशों के संबंध को पश्चिमी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिणी एशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों से करता है। आप देख पा रहे होंगे ये रास्ता जो है वो पश्चिमी यूरोपीय देश से होता हुआ आ गया पश्चिमी अफ्रीका, पश्चिमी अफ्रीका के बाद ये आपका आ, होते हुए चला गया नीचे ही नीचे आ, एशिया, दक्षिणी एशिया, उसके बाद हम आगे बढ़ जा रहे हैं तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड तक के आ, देशों से कनेक्शन है इसका या संबंध स्थापित है। ये एक बहुत लंबा मार्ग है, है ना। हम देखते हैं जैसे अगर आपको मतलब तब ये ज़्यादा उपयोग किया जाता था, हालांकि इसका जो महत्व है वो स्वेज नहर बनने के बाद कम हो गया है। इसे आप इसी बात से समझ सकते हैं कि भारत का कोई व्यक्ति है या भारत के किसी व्यक्ति को आपको ब्रिटेन या इंग्लैंड जाना है, है ना, तो आप सोचिए कितनी लंबी दूरी यात्रा तय करके आप वहाँ पर पहुँचेंगे। तो ये बहुत लंबा रास्ता होता है, या हम ये कहें बहुत लंबा मार्ग है। हाँ, इस आ, ये जो मार्ग है वो पूरा आपके अफ्रीका के आ, पूरे चक्कर काटता हुआ आ, दक्षिण पूर्वी एशिया या दक्षिणी एशिया या फिर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड पहुंचता है, है ना। अब इसकी लंबाई कितनी अधिक है इसको हम ऐसे ही समझ सकते हैं। जो लिवरपूल है, लिवरपूल से यदि हम निकलते हैं और कोलंबो तक हमको जाना है तो लिवरपूल से कोलंबो तक के बीच की जो लंबाई है वो स्वेज नहर के मुकाबले, या हम ये कहें कि यदि हम स्वेज नहर मार्ग से यात्रा करते हैं तो इस मार्ग के मुकाबले लिवरपूल से कोलंबो के बीच की लंबाई जो है वो लगभग चौंसठ सौ किलोमीटर लंबाई इसकी अधिक पड़ती है। तो सोचिए यदि हम स्वेज मार्ग से यात्रा कर रहे हैं मतलब हम लगभग चौंसठ सौ किलोमीटर जो है वो शॉर्टकट रास्ता जो है या छोटा मार्ग हम अपनाते हैं।
ये आ, ये जो मार्ग है ये केप ऑफ गुड होप, आप देख पा रहे हैं अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप से होकर जाता है, है ना। और साथ ही साथ यहाँ पर इस क्षेत्र में केप टाउन बंदरगाह, ये केप टाउन पोर्ट जो है वो पड़ता है। और यहाँ पर इस बंदरगाह में या इस पोर्ट में जितने भी जो जलयान हैं उनको रुकना ही पड़ता है। वो इसलिए रुकना पड़ता है कि केप टाउन से यदि वो आगे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, एशिया, पूर्वी एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया, इन देशों को जाएं या फिर उत्तर की तरफ ये चले जाएं, आपके पश्चिमी यूरोप, पश्चिमी यूरोप के जितने भी देश हैं वहाँ पर यदि चले जाएं, ब्रिटेन, इंग्लैंड की तरफ चले जाएं, तो दोनों तरफ जो है इन्हें बहुत लंबी यात्रा करनी पड़ती है, इनका डिस्टेंस जो है वो बहुत अधिक होता है। इसलिए केप टाउन पोर्ट में यहाँ से जो जलयान गुजर रहे हैं उन्हें थोड़ा विश्राम के लिए, ईंधन भरने के लिए और माल को उतारने चढ़ाने के लिए यहाँ पर रुकना ही पड़ता है, या हम ये कहें कि सारे जलयान यहाँ पर रुकते ही हैं, है ना। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो स्वेज नहर बन जाने के बाद, मैंने अभी कहा कि स्वेज नहर मार्ग या स्वेज मार्ग जो है वो एक शॉर्टकट रास्ता है, लगभग चौंसठ सौ किलोमीटर की लंबाई इसमें कम हो जा रही है यदि हम लिवरपूल से कोलंबो तक जा रहे हैं तो। कारण जो भी हो, आप देख भी पा रहे हैं ना, यदि हम पश्चिमी यूरोप से निकल रहे हैं तो पूरा अफ्रीका क्रॉस करते हुए हम भारत की तरफ, मतलब एशिया, पूर्वी एशिया या ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड जाना है तो वहाँ पर पहुँचेंगे। और यहीं पर भूमध्य सागर से लाल सागर के बीच हम देख पा रहे हैं यहाँ पर से स्वेज नहर मार्ग बन गया है और इस स्वेज मार्ग के बन जाने से ये शॉर्टकट हम अंदर से पहुँच जाएंगे, चाहे भारत हो, पूर्वी एशिया के कोई भी देश हो या ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, बर्मा, म्यांमार, किसी की भी हम बात करें तो यहाँ पर ये अफ्रीका का जो हम लंबा रास्ता तय कर रहे थे, पूरा उसका डिस्टेंस क्रॉस करके जो उधर जा रहे थे, हिंद महासागर में प्रवेश कर रहे थे, ये दूरी जो है वो हमारी बच जाती है और हम अंदर स्वेज मार्ग से इधर जाने से हमें शॉर्टकट पड़ रहा है। तो ये एक वैकल्पिक व्यवस्था थी तब, है ना। और इसके बन जाने से अब सिर्फ वही, मतलब अधिकतर हम बोलेंगे, अधिकतर वही जलयान जो है वो उत्तमाशा अंतरीप मार्ग से होकर गुजरते हैं, जो बड़े जलयान हैं, जो स्वेज नहर से नहीं निकल पाते, वही जलयान इस मार्ग को अपनाते हैं, या जो अधिक टैक्स नहीं देना चाहते वही जल मार्ग जो है वो, वही जलयान जो है इस मार्ग का अनुसरण करते हैं।
अब हम बात करते हैं कि इस मार्ग में प्रमुख बंदरगाह या पोर्ट कौन-कौन से पड़ते हैं। तो इस मार्ग में पड़ने वाले प्रमुख बंदरगाह जो हैं वो न्यूयॉर्क देख रहे हैं हम, लंदन है, फिर अफ्रीका के केपटाउन आ गए हम, फिर कोलंबो है, फिर ऑस्ट्रेलिया में हम पर्थ और सिडनी और सिंगापुर, है ना, एशिया के सिंगापुर की हम बात कर रहे हैं। तो ये प्रमुख बंदरगाह हैं जो आपके उत्तमाशा अंतरीप मार्ग में पड़ते हैं। इसके बाद हम ये देख लेते हैं कि इन क्षेत्रों से किसका व्यापार किया जाता है। तो अफ्रीका से आपके सोना है, तांबा है, जस्ता है, लोहा, मैग्नीज या कपास, कहवा, इन चीज़ों का जो आ, या वस्तुओं का जो निर्यात है वो किया जाता है। उसके बाद साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया की हम बात करेंगे तो ऑस्ट्रेलिया से हम देख रहे हैं गेहूँ है, ऊन है, मांस है, है ना, आ, सोना है, ये निर्यात किया जाता है। न्यूजीलैंड की हम बात करेंगे तो जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, दूध पदार्थ, है ना, या दूध से निर्मित जो पदार्थ हैं, वो निर्यात किए जाते हैं। इसके बाद फिर हम एशिया से रबड़, टीन, मसाले ये निर्यात किए जा रहे हैं। उसके बाद पेट्रोलियम पदार्थ और नारियल भी जो है वो एशिया से यहाँ निर्यात किया जाता है और चाय का निर्यात किया जाता है। इसके बाद हम देखें, यदि हम यूरोप की बात करेंगे तो यूरोप से जो है, यूरोप और उत्तरी अमेरिका दोनों से, है ना, पश्चिमी यूरोपीय देश जो हैं और उत्तरी अमेरिकी देशों से जो है वो आपके कृषि उपकरण, मशीनें हो गई, रासायनिक पदार्थ हो गए और किसी भी प्रकार का जो, किसी भी प्रकार की जो निर्मित वस्तुएँ या तैयार माल जो है वो आपके एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया या ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के देशों को किया जाता है। और हमने भी बात की कि ऑस्ट्रेलिया से सोना हो गया, ऊन हो गया, मांस हो गया, न्यूजीलैंड की हमने बात की थी कि डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए, एशिया की हमने बात की कि यहाँ से कपास है, चाय है, पेट्रोलियम है, ये सारे पदार्थ जो हैं वो किधर निर्यात किए जाएंगे? आपके पश्चिमी यूरोपीय देश और हाँ, उत्तरी अमेरिका के देशों को। तो ये बात हो गई आपके आ, उत्तरी अंतमाशा अंतरीप मार्ग की। अब हम चौथे मार्ग प्रशांत मार्ग की बात करते हैं या प्रशांत महासागरीय मार्ग की बात करेंगे। हाँ, ये महासागरीय मार्ग जो है एक वृहत वृत्त के रूप में फैला हुआ है या वृहत वृत्त मार्ग का जो है वो अनुसरण करता है। और इस मार्ग में जो जितने भी जलयान हैं वो आकर आपका हवाई द्वीप है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हवाई द्वीप की राजधानी जो होनोलुलु है, यहाँ पर सब आकर मिलते ही हैं, है ना। ये यहाँ पर सारे जो जलयान हैं वो यहाँ पर रुकते हैं या हम कहें कि मिलते हैं।
अब हम ये देखते हैं कि प्रशांत महासागर के आर पार हम देख रहे हैं उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका है और हम यदि घूम कर इधर जा रहे हैं तो आपका उसका जो पूर्वी क्षेत्र है वहाँ पर एशिया, एशियाई देश और ऑस्ट्रेलिया पड़ता है। तो इसके आर पार जो है पूरा एक वृहत वृत्त के रूप में जो है सीधा मार्ग बनाकर जो वैंकूवर और याकोहामा को जोड़ता है, ये आपका उत्तरी प्रशांत मार्ग साथ। मतलब प्रशांत महासागरीय जो मार्ग हैं उनको भी दो मार्गों में या दो शाखाओं में विभक्त किया जाता है। पहला है आपका उत्तरी प्रशांत मार्ग और दूसरा है दक्षिणी प्रशांत मार्ग। तो हम उत्तरी प्रशांत मार्ग की बात करें तो ये एक आपके वैंकूवर और याकोहामा, वैंकूवर याकोहामा को जोड़ता है। अब हम ये देखेंगे कि इस मार्ग के जो सहारे हैं उत्तरी अमेरिका का जो पश्चिमी तट है, है ना, वहाँ पर जो स्थित बंदरगाह है, मतलब हम पहले या उत्तरी प्रशांत मार्ग की हम बात कर रहे हैं तो उत्तरी प्रशांत मार्ग जो है वो उत्तरी अमेरिका का हम देख पा रहे हैं यहाँ पर उत्तरी अमेरिका का ये क्या है आपका पश्चिमी तट है और उसका संबंध वो किससे स्थापित करता है, एशिया, है ना, पूर्वी एशिया के तट पर स्थित बंदरगाहों से उन दोनों का ये संबंध जो है वो स्थापित करता है। तो हमने क्या देखा कि आपके जो उत्तरी अमेरिका का जो पश्चिमी हिस्सा है, पश्चिमी हिस्सा मतलब इसके पश्चिमी तट पर जितने भी बंदरगाह हैं वो किससे जुड़ रहे हैं, आपके पूर्वी एशिया के तट पर स्थित बंदरगाहों से। तो उत्तरी प्रशांत मार्ग जो है वो आपके उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका या हम ये कहें कि पश्चिमी उत्तरी अमेरिका के बंदरगाहों का संबंध जोड़ रहा है आपके पूर्वी एशिया के तटों पर स्थित बंदरगाह से। अब हम इसमें ये देख लेते हैं कि जो प्रमुख बंदरगाह हैं वो कौन-कौन से हैं। तो प्रमुख बंदरगाह आपके अमेरिका, यदि हम उत्तरी अमेरिका के प्रमुख बंदरगाह की बात करें तो हम देख रहे हैं वैंकूवर है, सिएटल है, आपका पोर्टलैंड पड़ रहा है और ये सन, सन फ्रांसिस्को, ये प्रमुख बंदरगाह पड़ते हैं आपके उत्तरी अमेरिका में। उसके बाद यदि हम बात करें कि एशिया की, एशिया में प्रमुख कौन-कौन से बंदरगाह हैं तो वो है आपका याकोहामा है, आ, उसके बाद शंघाई है, चीन का हांगकांग है, है ना, मनीला है और सिंगापुर। ये एशिया के प्रमुख बंदरगाह हैं जो आपस में जुड़े हुए हैं, उत्तरी अमेरिका के और पूर्वी उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी बंदरगाह और पूर्वी एशिया के तटीय बंदरगाह। यदि हम वैंकूवर से याकोहामा तक जाते हैं तो यात्रा की जो दूरी है वो ये प्रशांत मार्ग जो है लगभग 2480 किलोमीटर की दूरी जो है वो कम हो जाती है। अब ये हो गई बात आपके उत्तरी प्रशांत मार्ग की। अब हम देखते हैं दक्षिणी प्रशांत मार्ग। प्रशांत महासागरीय मार्ग जो है वो ही दो भागों में बटा है, जो उत्तरी प्रशांत महासागर में है वो उत्तरी प्रशांत मार्ग, और दक्षिणी प्रशांत मार्ग की हम बात करेंगे तो दक्षिणी प्रशांत मार्ग जो है वो उत्तरी अमेरिका के जो तटीय बंदरगाह हैं या देश हैं उनका संबंध वो किधर से, दक्षिण से होता हुआ जाता है आपके ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, और इनसे इसका जो संबंध है वो स्थापित करता है, या हम ये कहें कि इनके बीच में व्यापार होता है या यात्रियों का आवागमन या परिवहन जो है वो किया जाता है। ये मार्ग जो है वो तो हो गया कि भाई उत्तरी अमेरिका और साथ ही साथ हाँ यदि हम कह दें कि पश्चिमी यूरोप के जो देश हैं, है ना, उत्तरी अमेरिका और पश्चिमी यूरोपीय जो देश हैं उनका संबंध ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, और इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के साथ साथ जो प्रशांत महासागर के जो बिखरे हुए द्वीप हैं उनका भी संबंध ये आपस में उनको जोड़ता है। इस मार्ग के जो जलयान हैं जो इस मार्ग से गुजर रहे हैं वो जलयान जो है वो आपके हांगकांग, फिलीपींस और इंडोनेशिया की तरफ भी जाते हैं। हांगकांग, फिलीपींस और इंडोनेशिया की तरफ भी जाते हैं, थोड़ा आगे ऊपर की तरफ, मतलब ये आ गया ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और उसके बाद ऊपर ये चले जाएंगे इंडोनेशिया और चीन के हांगकांग, जापान के फिलीपींस द्वीप समूह तक भी जाते हैं इस मार्ग के जो जलयान है वो। फिर हम देखते हैं होनोलुलु जो है, हमने पहले ही बात की थी कि यदि हम प्रशांत मार्ग की बात कर रहे हैं तो चाहे वो उत्तरी प्रशांत मार्ग हो या दक्षिणी प्रशांत मार्ग हो, यहाँ पर एक प्रकार से यहाँ पर इनका जो है जमावड़ा होता है, ब्रेक लेते हैं। और दक्षिणी प्रशांत मार्ग की यदि हम बात कर रहे हैं तो होनोलुलु जो है, मैं फिर से यहाँ पर बताना चाहूँगी, ये उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ये बीच का मध्य अमेरिका, और हम यहाँ पर देख रहे हैं ये हवाई द्वीप समूह है और ये हवाई द्वीप की राजधानी होनोलुलु। तो होनोलुलु बंदरगाह जो है वो दक्षिणी प्रशांत मार्ग का प्रमुख बंदरगाह है। अब हम देखते हैं इस मार्ग से जो जलयान जाते हैं उनको अधिक दूरी तय करनी पड़ती है ना। अधिक दूरी कहाँ पर से, बहुत लंबी दूरी, क्योंकि पनामा सिडनी के बीच जो है वो लगभग आपका बारह हज़ार किलोमीटर लंबी दूरी जो है वो इनको तय करनी पड़ती है। फिर हम देखें जैसे ऑस्ट्रेलिया है, लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर है और ऑस्ट्रेलिया तक किसी जलयान को जाना है तो ऑस्ट्रेलिया जैसे देश पे पहुँचने के लिए इनके पास और कोई विकल्प भी नहीं है। ये मार्ग जो है वो ही एकमात्र इनके पास रास्ता है, इसलिए यहाँ पर से इन्हें होकर गुजरना ही पड़ता है। तो ये हो गई आपकी दक्षिणी प्रशांत मार्ग की बात।
अब हम बात करेंगे अगले मार्ग, भूमध्य सागरीय मार्ग के विषय में। यह मार्ग जो है वो हम प्राचीन विश्व का, प्राचीन समय में विश्व का जो हृदय स्थल कहा जाता था उस मार्ग से या उन देशों को जोड़ता हुआ जोड़ता है। इसलिए इस दे जो ये मार्ग है, भूमध्य सागरीय मार्ग, उसका बहुत अधिक महत्व है। यदि हम देखें आपके उत्तरी अटलांटिक मार्ग के बाद यदि दूसरा कोई महत्वपूर्ण मार्ग है तो वो है भूमध्य सागरीय मार्ग। यह मार्ग जो है वो आपके विश्व के व्यापारिक दृष्टि और औद्योगिक दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण देश है उन सभी को आपस में जोड़ता है। जैसे हम बात करें आपका पश्चिमी यूरोपीय देश से ये होता हुआ हमारे एशिया एशिया और एशिया के जो अरब देश हैं, है ना, उसके बाद ये पूर्वी अफ्रीका के देशों को, उसके बाद हमारा जो आपका भारतीय उप प्रायद्वीप है, उसके बाद हम आ जाते हैं आपके पूरे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन सभी मार्गों को ये आपस में जोड़ता है, है ना। तो इस कारण से इसका व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत अधिक महत्वपूर्ण है ये मार्ग जो है, क्योंकि अधिक जो घनी आबादी है उन देशों को आपस में जोड़ रहे हैं और जहाँ पर सर्वाधिक व्यापार होता है उन देशों को या उन क्षेत्रों को ये आपस में जोड़ता है। इसलिए ये दूसरा महत्वपूर्ण व्यापारिक दृष्टिकोण से जल मार्ग हम इसे कह सकते हैं। अब हम ये देखते हैं कि ये जो मार्ग है आपका भूमध्य सागरीय मार्ग, ये भूमध्य सागर से जैसे ही लाल सागर पे पहुँचता है तो दो शाखाओं में जो है वो बट जाता है। पहली शाखा जो है वो इसकी आपके लाल सागर से जैसे ही निकला तो पूर्वी अफ्रीका होता हुआ उसके डरबन तक जाता है और दूसरी जो इसकी शाखा है हम देख पा रहे हैं आपके फारस की खाड़ी और जो पूर्वी एशिया की ओर जाता है और वहाँ पर स्थित देशों को या बंदरगाहों को आपस में जोड़ता है। अब हम देखें इसकी कि प्रमुख जो बंदरगाह हैं वो कौन-कौन से हैं, तो रोम है, काहिरा है, तेल अबीब है, पोर्ट सईद है, है ना। ये जो है वो इस मार्ग के सबसे प्रमुख या महत्वपूर्ण जो है वो बंदरगाह हैं। इस मार्ग के द्वारा जो पूर्वी अफ्रीकी देश हैं वहाँ से और एशियाई देशों से कच्चा माल जो है वो यूरोपीय देशों को, पश्चिमी यूरोपीय देशों को निर्यात किया जाता है और बदले में पश्चिमी यूरोपीय देशों से जो तैयार माल है वो इन देशों की ओर होता है।
तो हम देखते हैं एशिया और अफ्रीका से, है ना, एशिया और अफ्रीकाई अफ्रीकी देशों से प्रमुख रूप से जो कच्चा माल जैसे गेहूँ है, शक्कर है, चाय है, कहवा, तिलहन, मसाले या पेट्रोलियम जो है वो पश्चिमी यूरोपीय देशों को किया जाता है और बदले में पश्चिमी यूरोप से आपके एशिया और अफ्रीका को रासायनिक पदार्थ जो हैं, इंजीनियरिंग जो माल हैं और किसी भी प्रकार के जो तैयार माल हैं वो पूर्वी अफ्रीकी और एशियाई देशों को की जाती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण जल मार्ग है। अब इसके बाद हम देखते हैं हिंद महासागरीय मार्ग। हिंद महासागरीय मार्ग जो है वो आपके जो हिंद महासागर के जितने भी तटवर्ती देश हैं, ये सारे तटवर्ती तटवर्ती देशों को आपस में इनका संबंध स्थापित करता है, आपस में इन्हें जोड़ता है। हम बात करें कि किस प्रकार इसके जो प्रमुख बंदरगाह हैं, व्यापार से पहले हम इस मार्ग में पड़ने वाले प्रमुख बंदरगाह की बात कर लेते हैं। तो हम देख रहे हैं कोलकाता है, चेन्नई है, मुंबई है, कोलंबो है, कराची, रंगून और सिंगापुर के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया का पर्थ जो है वो इस मार्ग के महत्वपूर्ण बंदरगाह हैं जहाँ से व्यापार किया जाता है। अब हम देखते हैं कि किस तरह का व्यापार किया जाता है। तो भारत से जो है चाय, जूट, सूती वस्त्र हो गए, सीमेंट, तैयार माल जो आपके पूर्वी अफ्रीका, पश्चिमी एशिया और पूर्वी देश और ऑस्ट्रेलिया को किया जाता है। और ऑस्ट्रेलिया से जो है यहाँ पर गेहूँ है, मांस है और सोना, ये सारा जो निर्यात है। और साथ ही साथ हम देखेंगे अरब देशों से पेट्रोलियम, ये जो है इनका अन्य हिंद महासागरी जितने भी हिंद महासागर के जो तटवर्ती क्षेत्र या तटवर्ती यहाँ पर देश हमको दिख रहे हैं, इनकी ओर किया जाता है। तो ये बात हो गई आपके हिंद महासागरीय मार्ग के विषय में। अब हम देखेंगे इनके अलावा आ, हम ये कहें आ, तो कुछ अधिक नहीं होगा कि मनुष्य का जो महत्वपूर्ण चमत्कार के विषय में आ, जो जिसने परिवर्तन ला दिया, एक नया आयाम गढ़ा है इसके व्यापार और औद्योगिक उन्नति में, वो मार्ग कौन सा मार्ग बना है? स्वेज नहर मार्ग के निर्माण के बाद, या हम ये कहें कि स्वेज नहर जो है वो मनुष्य की उन्नति का एक चमत्कारिक कदम है, जिसके बाद से पूरे विश्व में व्यापारिक जो है परिवर्तन या व्यापारिक चमत्कार के दृष्टि से हम ये देखें कि इसकी जो दूरी है, जो बहुत अधिक लंबी दूरी तय करके जलयानों को जाना पड़ता था, तो वो दूरी बहुत कम रह गई है स्वेज नहर के बनने के बाद से, क्योंकि इसका व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत महत्व है। ये विकसित और औद्योगिक दृष्टिकोण से जो उन्नत राष्ट्र हैं, सभी का आपस में एक संबंध जो है वो स्थापित करता है। तो हम बात करते हैं आज इन मार्गों के अलावा हमारे और दो प्रमुख बंदरगाह या मार्ग हैं, लेकिन ये आपके नेचुरल प्राकृतिक नहीं हैं, ये कृत्रिम बंदरगाह हैं। तो हम बात करते हैं स्वेज नहर और पनामा नहर के विषय में।